देश भर में खुरुना के चलते ही लोगों का बुरा हाल है। इतना ही नहीं बल्कि पूरे देश के साथ साथ हर राज में त्राही त्राही मची होई। चारुत तरप से रोने की आवाजे आ रहे हैं। इसे बीच जो दवाओं की कालावाजारी है वो थमने का नाम नहीं ले रहे हैं चाहे वो रेमडेसिवर इंजेक्शन हो या फिर आक्सिजम इसे बीच ये नियूजनाव के सुत्रों के मताबिक टाक्सिजम रेमडेसिवर के बाद दवा के दलालों की नज़र अफ्टो औरेसिन वीपर है ये इंजेक्शन ब्लैक फंगस के लिए एक मात्र बिकल्प है दलालों और दवाओं की कालावाजारी करने बालों ने अब इस इंजेक्शन पर नजरे गड़ा दी है कोरोना से जंग जीत कर आये ऐसे मरीजों की जिनें पहले से कुई परशानी है और उन्हें ब्लैक फंगस होने की संबादना ज्यादा होती है इस बीमारी में मरीज को बचाने के लिए सही बक्त पर अमफरीसिंज वी इंजेक्शन के अलावा कोई और बिकल्प नहीं है इस इंजेक्शन की एक डोस की कीमत 3500 रुपे के करीब है ब्लैक फंगस से पीड़क ब्यक्ति को ये इंजेक्शन आठ हफ्तों तक डेली दिया जाता है ऐसे में इस इंजेक्शन की इंपोर्टेंस को समझा जा सकता है इसकी काला बाजारी को रोपने और दलालों की बहुत से दूर करने के लिए तुरम प्रवावी कदम उठाने की ज़रुत है देश के सभी जिलों में तैना ड्रक्स इंस्पेक्टर्स को इसकी जिले में इपलब दिता का रिकॉर्ड अपने पास रखे और मेडिकल इस्टो संचालिकों को इस जबारे में सक्ती से हिदायत दे की इंजेक्शन की एक इक डोस का हिसाब रखे साबदान रहे और इंजेक्शन को दलालों के हाथ ना पकुन दे स्पेशल डैस्क नियूजबा